तो फ्रेंट्स आप हम निकल चुके हैं माम मंसा देवी के दर्शन के लिए और यहां से देखते हैं कहां से ओडन खटोला मिलेगा कहां से में बैट्री कार मिलेगी और कहां पे हम अपना दर्शन करेंगे तो फ्रेंट्स चलो अब हम एक अपना दिल पक्का करके और महां तक आशिर्वाद लेते हुए सीडियो का रास्तम ने चुना है अब मैडम आपको बताएंगे कुछ चलो अब देखते हैं कीतना टाइम हमें लगेगा पैदल चलने के लिए चलो मैडम बेटी हां तक लाई हो बिले चलो वाँ क्या सुन्दर नजा रहा है कि जैम आता दी ती दो दमाद चलो फ्रेंट्स यहां पर ही काके नई बात पता लगी है मैं अगर आप टिकट ले लेकर तो भी आपको दो गंटे का वेट करना ही पड़ेगा वाँ मान वाँ दो गंटे वेटिंग के बाद ही आ अचा प्रेंट्टो मिल गए पाणी का बोत्तर भी लो इस तेहां पर आप मेरे पीछे देख रहे हैं यह बैट भी आटो वाले हैं यहां से आप जब दर संक्रिक आएंगे तो आप थंडी देवी के लिए जा सकते हैं तो फिलाल अभी हमारी यात्तरा जा रही है तो यात्त करते हैं पैदल जाएंगे मंसा देवी के दर संकानी के लिए और आपको मैडम कुछ बताने वाले हैं मंसा देवी के लिए जो रोप पे जाते हुए उड़ाने खटोला और यहां पर वैदर भी काफी साफ है अगर आपको बुकिंग कराने तो आप उनलाइन भी बुकिंग इजिए कि अगे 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 आगे उपर देख पकड़ तो फ्रेंड्स ये भी इनका एनाउंस्मेंट चल रहा है और ये सारे के सारे यहां पर उड़न कटोला बीच में अटक चुके हैं यहां पर पेटक गया है रीजन अभी कुछ बतानी रहे हैं आप देखते क्या होता है ये अच्छा निगवाव ऐसे पे पापा गया है ये इंदे बात कर लेग वहार आप थोड़ा है लेकिन वोल रहें कि रुकी गया है चलो ये कौन ये कौन साइस्थान है वटी गई ये इन कुछ फोज़़खां रहें किया लाव तो फैंट्स अभी हम जाते हैं अपने दर्सन करने के लिए मैडम बताना चाहेंगे आप कुछ चैसमा चैसमा चैलो फलाल बोलते चलते हैं जयम आदा दी जयमन सादे भी तो फैंट्स भी विए विए रोबवे की सर्विस रोक दिये बीच में जो आपको अने पिछले उसमें दिखाए थी चैलो ग्राद मंसा देवी की यात्रागे में हमें दिखेंए यहां पे नयने फल इसको कहते हैं राम फल यह बेर जो सब जगर मिल जाटने हैं फ्लुट्ट चार्ट और वह हैं अपना ख्रीर्ण तो अगर आप यहाँ पर आते हैं मंसा देवी के दर्शन के लिए तो आप अगर आप कमन करता है तो रामफल जरूर ट्राइ करें और हमें कोमेंट में करके बताएं कैसा है बाकी अभी हमारी यात्रा जा रही है यहाँ से उड़न कटोला जाते हुए यहाँ से लिफ्ट मागन